नमस्कार दोस्तों, तो Day 14 और आज हम जो बॉक्स पजल करने वाले हैं, एक तो ऑर्डर कंपैरिजन का पजल करेंगे और एक करेंगे बॉक्स का एडवांस पजल, बॉक्स का विद कैलकुलेशन एडवांस पजल करेंगे मेंस लेवल का। ठीक है, दोनों सवाल बहुत अच्छे सवाल हैं। So let's start. इसमें तो दो कंपैरिजन है गाइज, एक हाइट का कंपैरिजन है, वेट का कंपैरिजन, दोनों कंपैरिजन एक साथ करने हैं आपको, दोनों कंपैरिजन एक साथ करने हैं। अच्छा, लगातार हम एफर्ट्स लगा रहे हैं, चीज़ें कर रहे हैं, बस एक चीज़ आपसे ये है कि आप सवाल तो लगा ही रहे हैं, जितने भी बच्चे आप सवाल लगा रहे हैं, इसको एटलीस्ट अपने जो फ्रेंड्स हैं और जो ग्रुप हैं उसमें ज़रूर शेयर किया कीजिए, जिससे बाकी लोगों तक ये चीज़ पहुंच पाए, है ना। और बाकी लोगों तक मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक ये पहुंचेगा तो मेरा जो इस तरह से सीरीज़ को लेके चलना है वो क्या हो जाएगा, सार्थक। तो इतना काम आप जरूर कर सकते हो और आपको करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे सिक्स स्टूडेंट्स हैं, उनका हाइट और वेट में क्या करना है, कंपैरिजन। तो पहले आप ट्राई करो फटाक से, हाइट और वेट में क्या करना है, कंपैरिजन करना है। सेम पोजीशन हाइट और वेट में नहीं आनी चाहिए किसी की भी। बोला हुआ है no candidate got the same position in height and weight. आ जाओ, अब यहाँ पे देखिए, एक तो है हाइट का कंपैरिजन, एक है वेट का कंपैरिजन। हाइट का और एक क्या है, वेट का। कितने लोग हैं, छह लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः। कहता है B is taller than at least two person. B taller, taller मतलब क्या है हाइट के रूप में, बी टॉलर है एटलीस्ट टू पर्सन से, बट हैवी है एटलीस्ट फोर पर्सन से। एक दो तीन चार, बी मतलब यहाँ हो सकता है या यहाँ हो सकता है। और बी जो टॉलर है एटलीस्ट टू पर्सन से, तो मतलब बी यहाँ पे नहीं होगा और बी यहाँ पे नहीं होगा, कम से कम दो लोगों से तो टॉलर है। Position of D in height same as position of C in weight. जो डी का हाइट में है वो सी का क्या है, वेट में है पोजीशन। ओके, सी टॉलर है किससे, एफ से। अच्छा, C taller than F only, C केवल एफ से टॉलर है, बाकी सबसे क्या होगा, छोटा होगा। तो सी केवल एफ से टॉलर है, तो इसका मतलब सी यहाँ पे आ जाएगा, हाइट का कंपैरिजन। सी केवल एफ से टॉलर है तो बाकी सबसे छोटा होगा। Okay, F heavy than at least three percent but definitely lighter than C.
एफ जो हैवी है कम से कम तीन लोगों से, एक दो तीन, कम से कम तीन लोगों से हैवी है, तो एफ यहाँ हो सकता है। और एफ लाइटर किससे है, सी से, तो एफ यहाँ हो सकता है। अब सी यहाँ हो सकता है या सी यहाँ हो सकता है। एक और चीज कहता है F heavy than at least three percent but definitely lighter than C and have the same position in weight as B, have in height. F का जो वेट में पोजीशन है वो बी का क्या है, हाइट में है। ओके ओके ओके, एफ का जो पोजीशन वेट में है वो बी का हाइट में है। D is heavy than E, D heavy है किससे, ई से। There is a difference, अब लास्ट वाली कंडीशन इससे एकदम क्लियर हो जाएगा। There is a difference of four percent between position of A in both height and weight. Height और वेट में जो बीच में चार लोग हैं, डिफरेंस ऑफ फोर परसेंट बिटवीन, जो पोजीशन है हाइट और वेट में एक ही, उसके बीच में चार लोग हैं। जो ए और एक ही पोजीशन है वेट और हाइट में, उनके बीच में चार लोग, टोटल तो है ही छह लोग। तो इसका मतलब हाइट में या वेट में एक जगह ए सबसे आगे होगा, एक जगह ए सबसे पीछे होगा। तभी तो कह रहा है हाइट में और वेट में जो उसकी पोजीशन है उनके बीच में चार लोग हैं। तो हाइट और वेट में जो उनकी पोजीशन उनके बीच में चार लोग हैं, तो एक जगह सबसे आगे होगा तो एक जगह सबसे पीछे होगा। तो इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि आपका ए हाँ तो सबसे पीछे हो नहीं सकता, तो एक में सबसे आगे एक में सबसे पीछे होगा। यहाँ सबसे पीछे हो नहीं सकता तो यहाँ सबसे आगे हो गया, यहाँ सबसे आगे होगा तो यहाँ सबसे पीछे हो गया। एक तो कहानी ये हो गई। जो सी का वेट में है वो डी का हाइट में है, तो सी यहाँ पे हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे डी नहीं हो सकता, तो यहाँ पे सी हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, यहाँ पे बी हो जाएगा, ठीक है। और बी का जो हाइट में है वो एफ का क्या है, वेट में है। डी क्या है, हैवी है किससे, ई से। डी का तो बोला था हैवी है। यहाँ पे कौन बचा, ए बी सी, डी यहाँ पे आ गया, एफ ई यहाँ पे आ गया, सबका अलग अलग पोजीशन हो गया, अरेंज हो गया। वो मतलब फॉलोइंग द टॉलेस्ट, तो टॉलेस्ट कौन है, ए। जो पूछेगा अकॉर्डिंगली आंसर दे देंगे। ये कंपैरिजन है, दोनों कंपैरिजन एक साथ। जनरली हम प्रीलिम्स में करते हैं तो एक का कंपैरिजन आता है, है ना। जब हम स्टैंडर्ड सवालों की बात कर रहे थे तो दोनों कंपैरिजन को लेकर चल रहे थे। अब बॉक्सेस को लोडिंग करना, अनलोडिंग करना, इस तरह का सवाल हम करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे जरा देखना एक बार, ये सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। इसमें पहले समझो, अच्छा हिंदी में भी है, मैं पहले बता देता हूँ। सेवन बॉक्सेस हैं, उनको क्या करना है, प्लेस्ड वन अबव अनदर, ठीक है, उनको प्लेस करना है, लोड करना है। These boxes are placed in linear row. फिर उसके बाद क्या करना है, उनको लीनियर रो में अरेंज करना है वेस्ट टू ईस्ट। जब अनलोड करना है, जब लोड करना है तो क्या करना है, एक दूसरे के ऊपर लगाना है, अनलोड करना है तो लीनियर में लगाना है।
आफ्टर अनलोडिंग करने के बाद बॉक्सेस को कोई एक यूनिक नंबर देना है, ठीक है। Initially when boxes are arrange vertical in the truck, पहले तो वर्टिकली अरेंज करना है टॉप टू बॉटम ट्रक में, फिर अनलोड करना है तो लीनियर में अरेंज करना है, ठीक है। तो पहले तो वर्टिकल अरेंज करने के लिए ये कंडीशन बन गई, इसको लगा देंगे, और फिर अनलोडिंग करने के लिए कंडीशन है, यूनिक नंबर भी देना है। समझ में आ रही बात? यहाँ पे ये हिंदी में भी है, तो एक बार हिंदी में पॉज करके ट्राई करें। अब इंग्लिश वाले ट्राई कर लें। लोड करना है ट्रक में वर्टिकल, पहला पैराग्राफ था, अनलोड करना है सेकंड पैराग्राफ, और फिर यूनिक नंबर देना है। कर लेते हैं इसको। तो पहले मैं वर्टिकल वे में लगा दूं। More than three boxes, total box कितना है मेरे भाई? सात बॉक्सेस हैं। मोर देन थ्री है वी और आर के बीच में। मोर देन थ्री का मतलब क्या है? मोर देन थ्री का मतलब है कि या तो फोर होगा बीच में या फाइव होगा, सिक्स तो हो नहीं सकते, टोटल सेवन है। जी और ओ के बीच में एक है, ओ क्या है? जी से ऊपर है। ओ क्या है? जी से ऊपर है, एक है। Three boxes between Y and I, O is not, अच्छा अच्छा यहाँ से देखो वाई टॉप पे है, तो एक तो काम ये हो गया हमारा, वाई टॉप पे है, टोटल सेवन है, तो एक दो तीन चार पाँच छ सात, तीन बॉक्स है वाई और आई के बीच में, तो वन टू थ्री, यहाँ पे क्या हो जाएगा? आई हो जाएगा। ओ अबव है किससे? जी से, तो ठीक है। O not placed above B and Y, B और वाई से नीचे ओ है, ठीक है। बी अबव आई, अच्छा वी और आई, वी और आर में चार या पांच है, वी आई से ऊपर है ना, वी आई से ऊपर है, तो वी अगर यहाँ रखे, वी अगर यहाँ रखेंगे तो चार छोड़कर नहीं आएगा, वी यहाँ रखेंगे तो एक दो तीन चार छोड़ नहीं आएगा, तो वी तो यहाँ पे हो जाएगा one two three four, at least चार तो छोड़ने पड़ेंगे, आर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। हाँ यहाँ पे कह रहा था O is not placed above B and Y, B और वाई दोनों से नीचे ओ होगा, ओ से नीचे जी होगा, ओ यहाँ पे नहीं होगा, ओ यहाँ पे नहीं, ओ यहीं पे होगा, क्योंकि ओ अबव नहीं है बी वाई से, बिलो है, तो ओ यहाँ पे होगा, ओ यहाँ पे होगा तो बी यहाँ पे होगा और यहाँ पे जी होगा, और जी के बीच में एक था। ये अरेंजमेंट आपका हो जाएगा आई थिंक, ये बनेगा। थ्री बॉक्सेस है ना, O placed above G, one box है, ठीक है, परफेक्ट है। अब इसका अनलोडिंग करेंगे, अनलोडिंग करेंगे तो लीनियर रो में अनलोडिंग करेंगे। Let's see, west to east, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है। Now only two boxes placed between Y and I, unloading करते समय वाई और आई के बीच में दो हैं।
The box which is third from the west end assigned a number which is 50% of the number box which is two place toward the east of it. Hmm. R किसी एंड पे है और यहाँ पे क्या बोला है, only one box is place between, जो टॉप पे है और जो बॉटम पे है, मतलब वाई और आर के बीच में एक है। तो मैं एक काम कर सकता हूँ, आर किसी एंड पे है तो दो बातें हो सकती हैं, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है। लिसन, अगर मैं आर को यहाँ रखता हूँ तो आर, अब आर को यहाँ पे रखने से क्या होगा, वन बॉक्स है किसके बीच में, जो टॉप पे है और जो बॉटम पे है, तो वाई और आर के बीच में एक बॉक्स हो जाएगा, ठीक है। टू बॉक्सेस वाई और आई के बीच में, 1 2 3 4 5 6 और ये क्या हो गया 7। आगे देखो, I R का पड़ोसी नहीं हो तो वैसे ही नहीं है। Number of, uh, assigned to the box which was at top is 44। जो नंबर ऑफ बॉक्स है 44 है, किसका, जो टॉप पे है, ये तो 44 आ जाएगा। लेकिन आगे देखो, अभी आगे कुछ भी और हो सकता है। The box exactly the middle place adjacent to R, जो एग्जैक्टली मिडिल में है कौन है वो, 1 2 3 4, ओ, वो किसका पड़ोसी है, आर का पड़ोसी है, ऐसे हो जाएगा। More than 3 boxes between the box which was second from the top, that is V and O. V और O में more than 3 है, तो 1 2 3, मतलब V फिर यहीं पे आएगा। और एक चीज और कहता है V is not east of O, V जो है O के ईस्ट में नहीं है, लेकिन O के ईस्ट में V आ रहा है, तो V O के ईस्ट में नहीं है और V क्या O के ईस्ट में आ रहा है, V is not, ये ईस्ट है ना, ये वेस्ट है, तो ये पॉसिबिलिटी कैंसिल हो गई। अब ये पॉसिबिलिटी कैंसिल हो गई तो इसको हटाओ मेरे भाई, ये पॉसिबिलिटी कैंसिल है, ओ के ईस्ट में V आ गया। तो काम क्या करना है मेरे हिसाब से, ये क्या होगा आर, एक छोड़ के क्या हो जाएगा वाई, आर का पड़ोसी हो जाएगा ओ, 1 2 3 4, यहाँ पे सॉरी वो क्या था ना आई, दो छोड़ के हो जाएगा आई, यहाँ पे हो जाएगा वी, वी क्या हो गया ईस्ट में नहीं है वो। अब अब आगे एक कंडीशन और, G is not immediate next to I, G क्या आई का पड़ोसी नहीं है, तो जी यहाँ पे हो जाएगा, और यहाँ पे बचा आपके मेरे बच्चे why we R G, जी तो हो गया बी, तो बी यहाँ पे हो जाएगा। अब सुनो, 44 किसका था, जो टॉप पे है, टॉप पे कौन है वाई, इसका 44 है।
Okay, the box which is third from the west, एक दो तीन, ये वाला, assigned a number which is 50% of the number which is which is two place towards east of it. इसके ईस्ट में जो दो प्लेस हैं, एक दो, इसका 50% है तो इसका 22 हो जाएगा। जो वेस्ट से थर्ड है उसके ईस्ट में जो सेकंड है उसका 50% है, ये आई हो गया। नंबर असाइंड टू टॉप हो गया, एग्जैक्ट मिडिल में ये हो गया, मोर देन थ्री बॉक्स, ठीक है। Number assigned to box which are at east is, जो ईस्ट एंड पे है ये वाला, ये किसका एवरेज है? बी वाई ओ का, ओ का एवरेज है, इनका क्या है वो एवरेज है, बी वाई ओ। तो बी और वाई तो आ गए हमारे पास, 22, 44 और एक और आएगा, चलो निकालेंगे अभी, इनका एवरेज है। जी इमीडिएट हो गया, G is not okay. Number assign to O is 15 by 11 of assign to B, B का 15 बाई 11, तो इसका 15 बाई 11 है तो 30 हो जाएगा फिर, तो 30 हो गया, डिवाइड बाई 3 कितना हो गया ये 66 और 30, 96 डिवाइड बाई 3 32 हो गया, 32, 32 किसका हो जाएगा जो एवरेज आ रहा था, एवरेज बी बाई ओ का क्या है, number assign to the box east end, इसका हो गया 32, ये एवरेज आ गया इन तीनों का। और 30 कैसे आ गया, 30 किसका आ गया, ओ का आ गया, ओ का कैसे आया 15 बाई 11 हो गया, किसका, बी का, तो ओ क्या आ गया आपका 30। आगे देखो, sum of the number assign to the both end is 67, दोनों का 67 है तो 67 में से 32 माइनस कर दो, और क्या 35 हो जाएगा, तो ये हो गया 35। बच्चे आपके पास दो number assign to the box immediate next to V, immediate next to V जो है वो फोर बाई सेवन है, किसका, इसका 35 का, तो 35 का फोर बाई सेवन कर दो, सत्ते पैंतीस, पाँच को बीस, ट्वेंटी हो गया, बचा ये। Number assign to G is twice of the difference of Y and I, Y और आई का जो डिफरेंस है, सो वाई और आई का डिफरेंस कितना है 24, उसका ट्वाइस करना है, तो 24 का ट्वाइस कितना हो जाएगा 48। ये आपका सॉल्यूशन है। लोडिंग अनलोडिंग। ये लोडेड पार्ट है, ये अनलोडेड पार्ट है, ठीक है, एकदम क्लियर है। चलो थैंक यू। तो ऐसे ही देखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, और जो पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिएगा एंड दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you.